नमस्कार स्वागत है आप सभी का The Economist में तो अभी जो हम बात करने जा रहे ना तो काफी एहम बात है कोवे 19 के रिकार्डिक कि अभी जो रिसर्च हुई है उसमें यह पाया गया है कि जो यह सिक्स फील्ट का डिस्टन जो हम कह रहे ने कि दो मीटर की दूरी आपस में बनाई रखनी है तो इसी की चलते कोवे 19 से बचा हो सकता है तो यह भी फेल हो गया है मतलब कि ऐसे यहां पर रिसर्च पाईगी जिसमें यह पाया गया है कि अगर सिक्स फील्ट से जादा भी दूरी अगर है न तब भी यहां पर क्रोना वाइरस हो रहा है तो यह बात यहां पर कही जा रही है यूएस एडिसी के द्वारा तो यहां पर नई गाइडलाइस भी किन के द्वारा जारी की गी अभी किन मुद्धों के ओपर हमने ध्यान रखना है तो यह बहुत जरूरी है उसलिए शुरूआत करते हैं लेक्च्टर की िष्व जैसे हम हवा में संस लिते कि दो हम यहां पर अगर कि बात करें तो ऐसा होता एक आखों में रैसे हमसे हमें जैसे हम Sell u पार्टतला में फील होता है जब किसी पर य होता है जहां पर अच्छा खासा मतलब प दो अगयों से उनक्षीयों चह औो फिर फार्ट Dobzh होते है इतने चोटे कि आप आखुण से देख नहीं सकते ओके तो हवा में रहते हैं काफी देर तक तो मतलब यह उनकी यहाँ पर जो उनके उपर है कि मैं दोप डौपलेक्ट कैसा है कैमिकल है कितनी देर तक उसकी आज हवा में रहने झाकी तो अब हम बात करते हैं, air की या किसी और gas की जारा तरह बात करते हैं जब भी हम aerosols की बात करें कि हवा में यह gas है जिसके चलते देखो कई बर ऐसा भी होता है, gas leakage होती है और लोगों की वृति हो जाती है, ऐसे tragedies भी भरत में हुई है यह और अबिए चुल कि ऐसे आफ जैसे आप डेहरा देख विए ессयोग सवी यहां पर फॉर्स में और जूपे उसकी बात करें उसका सकती है और अगर हम बात करें anthropogenic aerosols की तो जारा तर होता है जैसे pollutants हो गया कोई smoke हो गया तो इस तरीके से तो अभी बात कर रहे हैं कि US का Center for Disease Control and Prevention तो इन्होंने अपनी जो guideline ना guidance उनको अभी update किया है तो उसमें कहा है कि coronavirus जो है न तो अभी aerosol transmission इसको कहा जा रहा है तो इसके through यह separate हो सकता है फैल सकता है तो अभी बात कर रहे हैं कि जो pathogen जो यहां पर transmit होते हैं आगे बढ़ते हैं तो यहां पर ऐसा नहीं कि सिर्फ यहां पर close contact हुआ तभी यहां पर होगा तो यहां पर बात करें कि यह अगर कोई यहां पर हवा गई न तो यहां पर उसके चलते हैं जो पार्टिकल्स हैं क्रोणा वाइरस के वह भी हवा में चले गए और उस ही यहां पर वह एरोसोल्स की तरह काम करेंगे और हवा में रहेंगे काफी देर तक और जब तक हवा में रहेंगे तो जो तूसरा बंदा चाहे वो six feet की द हैं यह हवा में रह रहें हैं काफी देर तर तो यह situation अभी बंती जारी है और अभी आगे यही बात करेंगी अभी जो एजन्सी है तो अभी यह बात कह रहे हैं कि जो एरबोन वाइरस है ना तो अभी कहीं पर भी कोई बंदा कर सांस लेता है तो उसके अगर six feet से जादा भी दूर यह तब भी यहां पर हो सकता है तो इंफेक्टर डिविजुल कोई भी परसन उसके आसपास से चाहे दूर है नुकसान कर सकता है तो यह थोड़ा देखो अभी थोड़ा अभी ध्यान लगो अपना यहां पर बात करें कि ऐसी transmission पहले यहां पर बहुत सारे यहां पर की बात करें के उपर विश्वास रहता है लोगो का कि अगर इन्होंने कोई कोई भी गाइडलाइन जारी किये ना तो उसको मानो ओके तो इस तरीके से काम करें कि उसको लोग मानते हैं तो अगर मतलब यहां से भी कोई अपडेशन में डिले हो जाए ना तब दिक्कत आती जैसे डबली वेचों के द्वारा हुआ था उसको पैंडेमिक गोशित करते करते करोना बैरस को काफी देर लगा जिसके तब यहां पर पैंडेमिक गोशित किया जब पूरी दुनिया में फैल गया ओके तो यह सिच्वे इरिया को ऐसी जगह जैसे अगर बात करूं जैसे स्टेर्स की रेलिंग्स होती है तो जारत तो अगर आप कहीं पर किसी कॉलेज में विजट करते हैं तो यहां पर स्टेर्स हो चड़ते ही चड़ते हूँ तो उससे भी यहां पर ऐसे ट्रांसमिशन होने के चांसे से तो और यहां पर गारें की चांसे से यहां पर को हो गया तो सब को होगा क्योंकि एक तो शोटा सा कमरा है बीड होगी उस कमरे में तो यहां पर फैलने के चांसेज है और दूसरी अगर वह कमरा वहां पर अच्छी से खिड़किया बगरा नहीं है वेंटिलेशन नहीं है तो तब भी यहां पर करोना वैरस हो जाएगा तो इसके भी चांसेज हैं और यहां पर यहां पर पढूरी नहीं ब्सक्राइब करें एकहें यहां पर यहां पर समाजीक दूरी बना कर रखिए तो यहां पर बात करेंगी अभी जो दिक्कत है ना जो में मुद्धे के ओपर फोकस करना वो है कि पर्सनल डिस्टेंसिंग अपने आपको बचा के चलू जतना बचा के चल सकते हो किसी दूसरे परसन के साथ जो काफी दूर अभी रखनी होगी तो असे साफ से आपर चलने की करने हैं और पर दरी जारी है कि मास्किंग करने करने हैं अगर फेंब्स की बात करें जाए भी अगर अगर एक रोום है जादा फैमिली मेंबर्स हैं तो वेंटिलेशन का यहां पर प्रबंद कर लो किस ना किसी तरीके से मतलब कि हवा क्रॉस होनी चाहिए तो हवा भी मतलब साफ हवा हो इस एरिया में आप रहो तो यह भी आपकी उपर बेंड करता है कि इस जगा पर आप जो हरा अपना सर्वाइ मतलब इसके चलते हैं यहां पर रहे हैं मतलब इसी तरीके का सेनारियह हो कि मतलब बाहर जाते हैं न कहने का toolbox भर के आख़ा फ़ेए ही कर देंसे खेंखरonte प्रवाइब दिश्टेंसिंग को भी आप फॉलोग करो तो वही बात करी है कि यहां पर जो पूरी वेटिलेटिल स्पेसे से उनका कोई नहीं पर निकालना होगा तो अभी एक और चिंता है तो कॉष्य मार्ग खड़ा हो गया है इसको दोबारा से वेवाइस करना पड़ेगा अभी तो ये ठ्री 5 की बात करें तो ये सिक्स फीट को भी कम बता रहे हैं तो अभी इसको चेंज करने के आपर बात चरीगे तो यह था पूरा का पूरा सरेंडियों यहां पर अरसोल के बारे में यहां पर जो U.S.D.C. का जो नया गाइड लैन उसके बारे में तो कैसा लगा लेक्चर अपना फीडबैक ज़रूर दें शेर करें इस लेक्चर को जादा ज्यादा बहुत शुक्रिया धन्यवाद